ग्यारह पारियों में 903 रन ठोककर babar Azam ने तोड़ा sachin Tendulkar का रिकॉर्ड। पाकिस्तान के कप्तान babar Azam ने सोमवार 9 जनवरी को New Zealand के खिलाफ पहले वनडे में अर्धशतक जड़कर sachin Tendulkar का रिकॉर्ड तोड़ दिया। बाबर ने अट्ठासी गेंदों में पांच चौकों और एक छक्के की मदद से छियासठ रन की पारी खेली। वह ग्लेन फिलिप्स की गेंद पर स्टंप आउट होकर पवेलियन लौटे। आजम लगातार 11 वनडे मैच में सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में तीसरे नंबर पर पहुंच गए हैं। बता दें कि उन्होंने 11 पारियों में 903 रन बनाए हैं, जिसमें चार शतक, छह अर्धशतक शामिल हैं और सिर्फ एक बार ही वह दहाई का आंकड़ा पार नहीं कर पाए हैं। आजम ने 11 पारियों में क्रमशः एक सौ अट्ठावन, सत्तावन, एक सौ चौदह, एक सौ पाँच, एक सौ तीन, सतहत्तर, एक, चौहत्तर, सत्तावन, इक्यानवे, छियासठ रन बनाए हैं। इस मामले में आजम ने sachin Tendulkar का रिकॉर्ड तोड़ा। तेंदुलकर ने लगातार 11 वनडे पारियों में आठ सौ पचानवे रन बनाए थे। इस लिस्ट में Virat Kohli 1046 रन पहले और David Warner नौ सौ बासठ रन दूसरे नंबर पर हैं। इस मुकाबले को मिलाकर आजम के इक्यानवे पारियों में 4730 रन हो गए हैं। वह वनडे क्रिकेट में इक्यानवे पारियों में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं।